बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद पर इन दिनों प्रवासी मजदूरों की मदद करने का जुनून सवार है। वो अठारह अठारह घंटे काम कर रहे हैं। वो मुंबई और दूसरे शहरों में फंसे लोगों को उनके घर तक पहुंचा रहे हैं। हेल्पलाइन नंबर से लेकर सोशल मीडिया तक पर सोनू और उनकी टीम लोगों की मदद के लिए तैयार खड़ी है। अभी तक सोनू सूद प्रवासी मजदूरों को उनके घर भेजने के लिए बस और फ्लाइट्स का सहारा ले रहे थे। मुंबई से हर रोज सोनू कई बसों में प्रवासियों को बैठाकर उनके घर रवाना करते रहे, लेकिन इस बार अभिनेता ने अपनी मदद के दायरे को बढ़ाकर ट्रेन तक कर दिया है। सोमवार को मुंबई से चली एक स्पेशल ट्रेन में सोनू सूद ने एक हजार से भी ज्यादा प्रवासी मजदूरों को बैठाकर उत्तर प्रदेश और बिहार रवाना किया। इस दौरान खुद सोनू ने स्टेशन पर पहुंचकर व्यवस्था का जायजा लिया और महाराष्ट्र सरकार के साथ मिलकर यात्रियों को खाना और सैनिटाइजर जैसी बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा किया। हाल ही में सोनू सूद ने एक युवक की सहायता कर उसे घर पहुंचाया था, जिसके बाद उस युवक की मां ने एक भावुक वीडियो जारी कर अभिनेता को शुक्रिया अदा किया था। गौरतलब है कि सोनू सूद इस समय लोगों की मदद कर खूब दुआएं भी ले रहे हैं। नेता से लेकर अभिनेता तक सोनू की तारीफ कर रहा है। सोनू कह भी चुके हैं कि जब तक एक प्रवासी भाई अपने घर तक नहीं पहुंच जाता, तब तक उनकी ओर से चल रहा यह अभियान जारी रहेगा। एंटरटेनमेंट जगत से जुड़ी ऐसी और भी कई खबरें सबसे पहले पाने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों के लिए।